Hello friends, welcome to your Hindi reviewer. And आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट TASK घर में आ गया है जिसमें लोगों को फाइनली जेल में भेजना है। तो I think ये एक JAIL TASK है जो कि दिख रहा है लाइव स्ट्रीम में, जहां पे लोगों को आ, उन उन पर्टिकुलर कंटेस्टेंट को भेजना है जो कि बाहर आए हैं, बाहर से वापस आए हैं। जैसे for example Nikki Tamboli, Rahul and Ali, इनमें से कुछ लोगों को आपको जेल में डालना है और इसका डिसीजन आपसी सहमति से होना चाहिए, जो कि बहुत ही मुश्किल होता है। लेकिन यहाँ पे ये सिचुएशन BIGG BOSS ने एक TASK के रूप में दिया है। यहाँ पे देखो बात है कि जो लोग बाहर से आए हैं वो उनको एडवांटेज मिला है बाहर से, क्योंकि वो लोग देख के आए हैं तो अंदर उनको एक एडवांटेज है, और जो अंदर रह रहे हैं उनके लिए एक अनफेयर एडवांट, क्योंकि उन, उनके लिए अनफेयर हो रहा है, राइट। तो ये ये इनको इस पॉइंट पे अपना पॉइंट बताना है। तो यहाँ पे रुबीना ने जब अपनी पॉइंट बोलने स्टार्ट की कि राहुल जो गए थे वो अपने मन से गए थे, मतलब क्योंकि उनको उनको होम सिकनेस था, जो भी उन्होंने रीज़न दिया, उन्होंने वॉक ऑफ कर दिया था, शो से बाहर चले गए थे। और सलमान खान के कहते हुए, बार हर बार कहते हुए कि आप श्योर हो आपको जाना है, फिर भी वो बोले yes I am sure I have to quit the game show, और वो चले गए बाहर। लेकिन फिर जब जाके वापस आए हैं तो रुबीना के अकॉर्डिंग ये एक अनफेयर एडवांटेज उन उनके पास है। तो इस बात पे हो गई है बहस, यहाँ पे लड़ाई हो चुकी है रुबीना, एजाज, राहुल एंड अभिनव में। तो यहाँ पे बात है कि देखो लड़ाई जो हुई है बहुत ही गंदे तरीके की लड़ाई हुई है। हर एक पॉइंट को बताना थोड़ा सा मुश्किल है, बट मैं आपको एक एक करके समझा देता हूँ कि हुआ क्या था। रुबीना ने जब एक्सप्लेन किया राहुल को कि राहुल आप जो गए थे बाहर, उसके बाद जब आप वापस आए तो you have a unfair advantage. इस पे राहुल का कहना था कि रुबीना जब आपसे पूछा गया कि राहुल को क्या वापस घर के अंदर आना चाहिए तो आपने सहमति दी थी। तो यहाँ पे रुबीना का कहना था कि उन्होंने सहमति इसीलिए दी थी क्योंकि वो कंपटीशन में अगर देखा जाए तो as a contestant he deserves, तो इसीलिए उन्होंने सहमति दी थी। लेकिन अगर ये कहा जाता कि आपको कंटेस्टेंट ये जो बाहर से आ रहे हैं, अगर आपके ऊपर छोड़ दिया जाए कि आपको लेके आना है या नहीं लेके आना है, तो बात कुछ और होती। तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया था वीकेंड के वॉर में कि you have to tell us, मतलब जो भी कंटेस्टेंट है उनको डिसाइड करना है कि राहुल को आना है या नहीं आना है, लेकिन एंड डिसीजन BIGG BOSS का होगा।
तो ये एंड डिसीजन जब बिग बॉस होगा तो इसमें कंटेस्टेंट का तो कोई बात ही नहीं है कि वो आए नहीं आए, और वो जब आए हैं शो में इट मीन्स इट्स एज्यूम्ड कि वो अंदर आएंगे। तो ये था जवाब रुबीना का। तो रुबीना के इस जवाब पे भड़क उठे राहुल। राहुल को कुछ और ही समझ में आ गया। राहुल का कहना है कि वो आ, उन्होंने कभी भी आज तक बाहर की बातें नहीं की है। तो मुझे तो लगता है कि मैं शायद कोई अलग बिग बॉस देख रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे राहुल तो बाहर की बातें करते ही है। राहुल जब आए थे तो आपने देखा होगा या लाइव फीड में आपने देखा होगा कि राहुल रुबीना से पूछ रहे थे कि आपने ऐसा कौन सा बात बोला है जब जो कि उनको बाहर पता चला, तो वो बाहर की बातें किए हैं। इवन उन्होंने एजाज से भी बाहर की बातें की है कि मर्द बोलता है तू लड़कियों के ऊपर क्यों चढ़ता है, तो ये सब वो बाहर की बातें की और माँ कसम तक खा ली है कि उन्होंने बाहर की बातें, उन्होंने बाहर कुछ भी शो देखा ही नहीं है। तो I disagree with this Rahul. And उसके बाद राहुल को जाना जाना है या नहीं जाना है, इस पर बहुत बड़ी बवाल हो गई। एजाज खान क्यों बीच में कूद गए, ये ये पॉइंट ये पॉइंट आप सुनोगे तो आप दंग रह जाओगे। एजाज खान इसलिए बीच में घुस गए क्योंकि रुबीना का टोन उनको ख़राब लगा, उनको उनको गुस्सा आया कि वो पोलाइटली बात नहीं कर रही है। वो एजाज खान जो खुद लड़कियों से इतने सामने तक आ तक आग तक बात करते हैं, वो वो पोलाइटली के बात करते हैं। तो बहुत ही मस्त जवाब दिया है रुबीना ने कि जिस तरीके से आप मेरे से बात करोगे उस तरीके का जवाब आप लोगे। तो ये बात क्लियरली स्पष्ट एजाज खान को कह दिया गया। इसमें बहुत लोग बीच में पड़ गए हैं and it was clearly seen कि रुबीना एंड अभिनव को लोग डोमिनेट करना स्टार्ट कर दिए हैं। जैस्मीन हुई, अली हुआ, राहुल हुआ एंड then Ejaz, Arshi, सब लोग रुबीना के खिलाफ चढ़ गए। इवन ये तक मैं आपको बता देता हूँ कि VIKAS GUPTA राहुल को सपोर्ट कर रहे हैं। तो आज जिनके भी दिमाग में ये शक था कि VIKAS GUPTA किनको सपोर्ट कर रहे हैं, सो VIKAS GUPTA मुझे ऐसा लग गया क्लियरली आपको इस एपिसोड जब ये दिखाया जाएगा तो आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि वो राहुल को ही सपोर्ट कर रहे हैं एंड वो दिख गया है, क्योंकि वो राहुल को ऐसा मानते हैं कि उनके साथ अनफेयर हुआ है, वो जब बाहर गए हैं तो उनके फैंस कम हो गए हैं। ऐसा VIKAS GUPTA का कहना है कि राहुल के फैंस कम हो गए हैं, उनको उनके फैन डॉम उन, उनके जो फैंस थे वो जो वो जब शो में थे तो वो ज़्यादा बढ़ रहे थे, लेकिन जब वो बाहर चले गए तो कम हो गए हैं। यहाँ तक मैं बात करूँ कि जब राहुल बाहर गए थे तो जो फैंस थे वो पागल हो गए थे। ओके, वो पागल हो गए थे एंड उन्होंने बहुत सारे जो भी बेतुकी बातें करके राहुल के बारे में ट्वीट करना स्टार्ट किया, ट्रेंड करना स्टार्ट किया, तब राहुल ट्रेंड हो रहा था, राइट। तो VIKAS GUPTA का भी ये जो बात था ये पूरा मैनुपुलेट पूरा मैनुपुलेट कर रहे थे एंड रुबीना ने इस पे भी जवाब दिया कि आप आप मुद्दे से हट रहे हो। तो अभी यहाँ पे जो कंटेस्टेंट समर्थ है कि यस राहुल को डिसएडवांटेज है, वो है जैस्मीन, वो है एजाज़, लेकिन फिर भी एजाज़ को घुसना है, एजाज़ को लड़ाई करनी है, एजाज़ को उनकी टोन पसंद नहीं आ रही है। अगर वो अपॉलोजी बोल रही तो उनको, उनको राहुल को ऐसा लग रहा है कि वो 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 सॉरी मेरे दिल तक पहुंचनी चाहिए तभी वो अपॉलोजी मानेंगे। क्यों? आप तो बोलते थे कि आपकी सॉरी सस्ती नहीं है, आप आप डिसाइड करोगे कि अगर कोई सॉरी बोल रहा है तो वो किस अंदाज से बोले। That's your problem Rahul, क्योंकि आपको लग रहा है कि आप, आप आपको लग रहा है कि वो सॉरी जो बोल रही है, रुबीना अगर सॉरी बोल रही है तो आप, आप इस, आपको वो टच नहीं हो रहा है। क्या टच मतलब कैसे? हाँ, आप जो इधर जा उधर जा ऐसे करके बातें करते हो, आप क्या, आप कौन से, आप ये कौन से अल्फाज यूज़ करते हो? आप लड़कियों के लिए क्या क्या गंदी गंदी अल्फाज यूज़ कर, करते हो? जाके अपना एपिसोड जाके देखिए वापस। एटलीस्ट निक्की जो बाहर से आई है वापस, एक सही इमेज दिख रहा है उनका कि वो उतना गंदगी फैला नहीं रही है जैसे पहले वो करती थी। अभी निक्की बहुत ही अच्छी और बहुत ही समझदार, क्योंकि वो देख चुकी है अभी वो क्या चल रहा है और वैसे ही हो चुकी है। तो अगर किसी को मैं बोलूँगा कि बाहर से कोई वापस आया है, कुछ दिमाग लगा के, कुछ उसका दिमाग इम्प्रूव हुआ है, इम्प्रोवाइज्ड हुआ है उसके कैरेक्टर में, वो है निक्की तंबोली। बाकी के दो, मैं अली की भी बात नहीं बोला, अली तो और ख़त्म हो गया और बिगड़ गया है, और राहुल तो भैया उसका तो कोई बात ही नहीं है, उसकी तो कोई गेम ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे बहुत ही आ, आ, बहुत ही भयंकर लड़ाई हो चुकी है। एंड ये जब ऑन एयर आएगा तो इसमें आप पूरी स्टोरी ध्यान से सुनिएगा एंड फिर अपने डिसाइड कीजिएगा कि राहुल सही थे, रुबीना सही थी, एजाज सही था या अभिनव सही था। यहाँ पे मैं बोलूँगा कि रुबीना एंड अभिनव बिल्कुल ही सही थे, बिकॉज वो जो पॉइंट बोल रहे थे बिल्कुल ही सटीक हो रही थी एंड उसको सुनने वाले को प्रॉब्लम हो रहा था, इसीलिए अगर उनको इनके हित में अगर आप बोलोगे तो ही वो सुनेंगे। तो ये सारी पॉइंट्स थी। तो आई होप आपको ये शॉर्ट समरी अच्छा लगा होगा एंड आप ये एपिसोड का ज़रूर वेट कीजिएगा। टास्क का तो मुझे पता नहीं कि क्या हाल करते हैं ये लोग, लेकिन अगर कोई टास्क दिया जाता है तो अच्छे से खेले तो that is very much appreciated. तो आप लोग ये एपिसोड का वेट कीजिए एंड आप लोग को पता चलेगा जब ये ऑन एयर आएगा, मे बी ऑन फ्राइडे ये दिखाया जाएगा, तो हमें पूरा क्लियरिटी दिखेगा। So thank you for watching this review and do like, share and subscribe to our channel which is your Hindi reviewer. And जाते जाते एक और इम्पॉर्टेंट नोटिस, हम लोग आएंगे लाइव, जैसे ही एपिसोड ख़त्म होगा हम लाइव आएंगे और आप लोगों से साथ शेयर करेंगे आज के दिन क्या दिखाया गया है और कल क्या दिखाया जाएगा। एंड उसके बाद लाइव रिव्यू में आपके कमेंट्स एंड चैट सारे पढ़े जाएंगे। And so do stay connected. और हम शायद रात को जूम लाइव आए कल, जो कि होगा, एंड उस पर भी हम बातें करेंगे। So thank you and subscribe to our channel which is your Hindi reviewer. हम आपसे मिलेंगे जल्दी। Bye bye.